अभिलाशा दुरभागी ये है कि सब चीजों का कानून हमारे देश में है, कानून का इंप्लिमेंटेशन नहीं है, जो सबसे बड़ी प्राब्लम है हमारे यहां कि कानून का इकबाल खत्म हो गया है, हर चीज को पैसे से खरीदे जाने की एक उप्चित विवस्ता हो गई है, कि कहते हैं कि कर रिहाई की कोई आसान सूरत छूट जा और लेके रिश्वत फस गया है और देके रिश्वत छूट जा, यहां पर कानून हमारे पास हर चीज का है, किसी नए कानून की जरूरत नहीं है, लेकिन उस कानून को इंप्लिमेंट कौन करे, रविदास जी दो महीन कर लेंगे, तो क्या कर लेंगे, जब जो सबसे बड़ी जो प्राब्लम है वहाँ पर, कि 22 करोड की जन संख्या में, जिस तरीके से सिर्फ 861 आपके प्रात्मिक स्वा सामदाइक केंद्र है, और उसमें जो इस्थितिया बन रही है, जो संबेदन हिन इस्थितिया बन रही ह पॉलिटिकल विल की इतनी कमी है, आज की डेट में क्या हम लोग पिछले 15-20 साल, 25 साल या 27 सालों में 861 को 1861 नहीं कर सकते थे क्या, और जहां आप 1861 या 2861 सामदाइक केंद्र कर देते, तो शायद ये स्थितिया देखने की नहीं मिलती, और दूसरी बात मैं आपको बताओ कि यहां पर जो आपने बात कही कि लोग पेट खोल करके अपनी प्राइवेट प्रेक्टिस में चले जाते हैं, तो सरकार इकबाल से चलती है, इकबाल अगर सरकार का होगा और लोगों को कानून का डर होगा, तो निश्चत तोर पर जानी है भिलाशा, कोई आदमी अपनी जिम्मेवारी से मुक्रेगा नहीं, लेकिन यहां पर तो हर चीज का इलाज है, कि हर चीज में जिसको कह सकते हैं कि कुछ ले करके और कुछ दे करके लोग अपने आप किनारे हो जाते हैं, गाओं की पोस्टिंग कोई चाहता नहीं है,